क्या आपको पता है कि Apple के जो Macbook Pro laptop होते हैं वो इतने महंगे होते हैं, बावजूद इसके लोग फिर भी इसे खरीदते हैं, आखिर क्यों? क्या है इसके पीछे रीजन? क्या आपको पता है कि Apple Macbook Pro की जो प्राइस है उस प्राइस में आप दो विंडोज़ के Laptop खरीद सकते हो सेम Configuration के साथ या फिर इससे भी ज़्यादा, लेकिन फिर भी लोग यहाँ पर Apple Macbook Pro को ही पसंद करते हैं और इसे ही खरीदते हैं और यहाँ पर ज़्यादा पैसा देना पसंद करते हैं। क्या है इसके पीछे कारण? और बाद में खरीदने के बाद पछताते भी नहीं कि यार मैंने इतना महंगा Laptop क्यों लिया। तो भैया इसके पीछे क्या रीज़न है, वेल जानना चाहते हो तो let's find out. Hello guys, मेरा नाम है Manoj Saru और हमेशा की तरह Technology Gyan चैनल में आपका स्वागत है। स्टार्टिंग में जब मैंने अपने यूज़ के लिए फर्स्ट टाइम Macbook Pro खरीदा तो मैंने भी यही सोचा था कि जो Laptop है वो काफ़ी ज़्यादा महंगा है, इस प्राइस में मैं यहाँ पर एक Laptop और एक PC ईजिली बिल्ड करवा सकता हूँ। बट जैसे जैसे मैं Macbook Pro को यूज़ करता गया और करीब मुझे एक साल हो गए और अब मुझे पता चला कि आखिर में Apple जो है इतना क्यों चार्ज करता है अपने Macbook Pro के लिए। इवन यहाँ पर मैं कई सारे मीटिंग्स में भी गया, वहाँ पर मैंने देखा कि कुछ कंपनियाँ तो ऐसी है जो खुद Laptop बनाती है लेकिन फिर भी वो Apple Macbook Pro को ही इस्तेमाल करते हैं, आखिर क्यों? Number one, looks, design and build quality. जी हाँ, अभी तक मैंने कई सारे ब्रांड के, पॉपुलर ब्रांड के Laptop को इस्तेमाल किया है, चाहे ले लो सैमसंग, एचपी या फिर डेल। यहाँ पे मैं कहना चाहूँगा कि जैसा प्रीमियम मुझे यहाँ पर Apple के Macbook Pro में फील होता है वैसा प्रीमियमनेस फील मुझे आज तक किसी दूसरे ब्रांड के Laptop में नहीं हुआ। जी हाँ, यहाँ पर अगर मैं बात करूँ यहाँ पर Apple Macbook Pro की, तो इनका जो डिज़ाइन होता है वो काफ़ी सिंपल होता है, लेकिन देखने में ये काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव लगता है अगर हम इसे कंपेयर करें दूसरे Laptop ब्रांड से। जी हाँ, इसके अलावा यहाँ पर आपको जो Macbook Pro होता है वो बहुत ही स्लिम होते हैं, इसे अगर हम कंपेयर करते हैं दूसरे ब्रांड के Laptop से। साथ में यहाँ पर आपको जो बिल्ड क्वालिटी है जो आपको Macbook Pro में देखने को मिलती है, I don't think so आपको किसी दूसरे ब्रांड के Laptop में देखने को मिलेगी। तो नो डाउट यहाँ पर आपको जो बिल्ड क्वालिटी है जैसे आपको Apple प्रोवाइड करता है कोई दूसरा ब्रांड प्रोवाइड करेगा। इसी वजह से यहाँ पर एक ये भी मेन रीजन है जिसकी वजह से यहाँ पर जो Macbook Pro होते हैं वो थोड़े से महंगे होते हैं और बावजूद इसके लोग फिर भी इसे खरीदते हैं। नेक्स्ट है परफॉर्मेंस। जब आप एक Laptop खरीदते हो तो आप Laptop में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या देखते हो, वो है परफॉर्मेंस। जी हाँ, यहाँ पे मैं आपको बता दूं Apple Macbook Pro की जो Laptop होती है इनमें जो आपको परफॉर्मेंस मिलती है I don't think so आपको किसी दूसरे ब्रांड के Laptop में देखने को मिलेगी। जी हाँ, यहाँ पर आपको जो ऑप्टिमाइजेशन है हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर का Apple Macbook Pro में, I don't know Apple किस तरह से इसे ऑप्टिमाइज करता है। यहाँ पर इन दोनों के हार्डवेयर या सॉफ्टवेयर के ऑप्टिमाइजेशन से यहाँ पर आपको जो परफॉर्मेंस मिलती है वो बहुत ही बढ़िया कमाल की मिलती है। यहाँ पर जो इसका यूआई है बहुत ही स्मूथ है, यहाँ पर आपको किसी भी तरह का लैग देखने को नहीं मिलता किसी भी एप्लीकेशन को। सॉफ्टवेयर को आप एक क्लिक पे इजीली ओपन कर सकते हो, जबकि कई बार अगर आप यही चीज़ विंडोज़ के Laptop में देखते हो तो यहाँ पर एप्लीकेशन को या फिर कह लो सॉफ्टवेयर को ओपन होने में बहुत ज़्यादा टाइम लेता है। जी हाँ, यहाँ पर अगर आप परफॉर्मेंस के कंपेरिजन करोगे तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं, मैं प्रैक्टिकल बेस पे बता रहा हूँ, यहाँ पर मैंने दोनों Laptop को यूज़ किया है। यहाँ पर मैंने विंडोज़ के एक आई सेवन Laptop को यूज़ किया, वहीं पर मैंने Apple के Macbook Pro का आई फाइव Laptop यूज़ किया। तो आई सेवन आई फाइव में आप डिफरेंस देख सकते हो, लेकिन मुझे यहाँ पर जो बेटर परफॉर्मेंस देखने को मिली वो मुझे बेटर यहाँ पर Apple के Macbook Pro के आई फाइव में देखने को मिली। तो यहाँ पर आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हो कि यहाँ पर आपको जो ऑप्टिमाइजेशन है हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर का वो आपको बेटर यहाँ पर Apple के Macbook Pro में देखने को मिलती है, जिसकी वजह से आपको जो परफॉर्मेंस है वो बहुत ही बढ़िया देखने को मिलती है अगर हम इसे कंपेयर करें यहाँ पर विंडोज़ के Laptop से। नेक्स्ट है Video Editing. जी हाँ, जितने भी प्रोफेशनल होते हैं, जो भी Video Editing का काम करते हैं या फिर जो भी कंटेंट क्रिएटर है, जो भी अपने वीडियोस को एडिट करते हैं, एक जगह से दूसरी जगह ट्रैवल करते रहते हैं या फिर उनको एक पोर्टेबल Laptop चाहिए जहां पर वो अपने वीडियोस को एडिट कर सके ईजिली और वहां पर आपको परफॉर्मेंस टॉप लेवल की मिले, तो ऐसे जितने भी लोग होते हैं जो प्रोफेशनल होते हैं, वीडियो एडिटर होते हैं, कंटेंट क्रिएटर होते हैं, वो सभी लोग बेसिकली यहाँ पर Macbook Pro का ही इस्तेमाल करते हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि यहाँ पर आपको जो रेंडरिंग टाइम है Windows Laptop के कंपैरिजन में वो बहुत ही कम है। तो यहाँ पर Final Cut Pro में आप जो Video Editing है वो बहुत ही स्मूथली कर सकते हैं। जी हाँ, यहाँ पर आपको जो टाइमलाइन है वो किसी भी तरह का लैग ही देखने को नहीं मिलेगा, आप ईजिली स्मूथली वीडियोस को एडिट कर सकते हो। और बात करें रेंडरिंग टाइम की, तो यहाँ पर आपको जो रेंडरिंग टाइम है वो बहुत ही कम मिलता है। इवन यहाँ पर आपको जो फोर के वीडियो रिकॉर्डिंग है, फोर के वीडियो फाइल है, उन्हें भी आप ईजिली एडिट कर सकते हैं। यहाँ पर अगर हम कंपेयर करें रेंडरिंग टाइम की, तो यहाँ पर विंडोज़ के जो Laptop होते हैं, एक वीडियोज़ को रेंडर करने में दस मिनट का वीडियो तो उसे रेंडर करने में करीब आधे घंटे का समय तो ईजिली ले लेता है। बट वहीं पर अगर हम बात करें यहाँ पर Macbook Pro की, तो ये कम से कम यहाँ पर या फिर कह लो ज़्यादा से ज़्यादा मैक्सिमम टाइम यहाँ पर ये दस मिनट में दस मिनट के फाइल को ईजिली रेंडर कर देता है, चाहे वो फोर के फाइल ही क्यों ना। तो यहाँ पर आपको जो परफॉर्मेंस मिलती है, रेंडरिंग फाइल मिलती है, वो बहुत ही बढ़िया मिलती है अगर हम इसे कंपेयर करें यहाँ पर विंडोज़ के Laptop से, जहाँ पर आपका जो समय है वो काफ़ी ज़्यादा बचता है। नेक्स्ट है डिस्प्ले। अब ये चीज़ आपको तब पता चलेगी जब आप खुद Macbook Pro खरीदोगे या फिर इसे इस्तेमाल करोगे। स्टार्टिंग में मुझे भी लगा था कि यार आखिर में ये Apple वाला एक सिंपल से Laptop के लिए इतना ज़्यादा आखिर में क्यों चार्ज कर रहा है, आखिर क्या खास है। लेकिन जैसे ही मैंने इसे यूज़ करा तो मुझे पता चला कि आखिर में इसका जो डिस्प्ले है वो और Laptop से बहुत ही अलग है। यहाँ पर आपको जो डिस्प्ले मिलता है, यहाँ पर आपको जो वीडियो देखते वक्त जो कलर एक्सपीरियंस मिलता है या फिर कह लो Video Editing करते वक्त जो आपको ट्रू कलर देखने को मिलते हैं, I don't think so आपको किसी दूसरे Laptop में देखने को मिलेगा। यहाँ पर मैंने एक चीज़ बहुत ही बड़ी नोटिस ये की है कि यहाँ पर मैंने विंडोज़ में भी Laptop में एडिटिंग की है, तो यहाँ पर कई बार क्या होता है, Video Editing करने के बाद यहाँ पर जो कलर है वो मुझे दूसरा दिखाई देता है। रेंडर होने के बाद जब मैं इसे अपलोड कर देता हूँ अपने चैनल पर, तो मुझे जो वीडियो का कलर है दूसरे फ़ोन में या फिर कह लो Smartphone में वो दूसरा दिखाई देता है। बट यहाँ पर जो कलर है वो मुझे एक्चुअली में जो नेचुरल कलर होते हैं वो मुझे विंडोज़ के Laptop में इतना अच्छे से देखने को नहीं मिलता। वहीं पर अगर मैं बात करूँ यहाँ पर Macbook Pro की, तो यहाँ पर जो इसका डिस्प्ले है वो बहुत ही बढ़िया है। यहाँ पर बेसिकली ट्रू टोन टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया जाता है, जिससे आपको जो कलर है ओवरऑल एक्सपीरियंस है देखने का यहाँ पर इस Laptop में यानी Macbook Pro में वो बहुत ही अलग और कमाल का मिलता है।
इसके बाद जो नेक्स्ट रीज़न है, I think मेरे ख्याल से वन ऑफ द बिगेस्ट और मेन रीज़न है जिसकी वजह से लोग Apple Macbook Pro को खरीदते हैं, वो है हैवी से हैवी सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल करना। जी हाँ, अगर हम इसे कंपेयर करें विंडोज़ के Laptop से तो यहाँ पर आप Apple Macbook Pro में हैवी से हैवी सॉफ्टवेयर को ईजिली इस्तेमाल कर सकते हो। यहाँ पर इनका जो वर्क लोड है वो बहुत ही आपको बढ़िया देखने को मिल जाता है अगर हम इसे कंपेयर करें विंडोज़ के Laptop से। जी हाँ, विंडोज़ के Laptop में कई बार लोगों को हैवी टास्क करना होता है, हैवी से हैवी सॉफ्टवेयर चलाना होता है, तो अगर आप उस सॉफ्टवेयर को विंडोज़ के Laptop पर इस्तेमाल करते हो, जो लोड टाइम है वो बहुत ही ज़्यादा होता है, साथ में कई बार जो सॉफ्टवेयर है वो क्रैश भी हो जाता है। बट ऐसा यहाँ पर आपको Macbook Pro में देखने को नहीं मिलता। आप यहाँ पर हैवी से हैवी सॉफ्टवेयर को ईजिली चला सकते हो। इसी वजह से यहाँ पर जितने भी डेवलपर होते हैं, जितने भी ऐप डेवलप करते हैं, एंड्रॉयड ऐप डेवलप करते हैं या फिर जितने भी Apple के iOS ऐप डेवलप करते हैं, वो मोस्टली सभी लोग यहाँ पर Macbook Pro का ही ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं। और साथ में जितने भी Video Editing होते हैं, वीडियो एडिटर होते हैं या फिर जितने भी प्रोफेशनल होते हैं, जहाँ पर उन्हें हैवी सॉफ्टवेयर का काम होता है, जैसे ऑटो कैड हो गया, तो ये सब बेसिकली यहाँ पर Macbook Pro का ही इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि वो लोग जानते हैं कि इन सॉफ्टवेयर का जो लोड है वो बेसिकली सिर्फ और सिर्फ Macbook Pro ही झेल सकता है। नेक्स्ट है इकोसिस्टम। जी हाँ, आप सभी लोग Apple के इकोसिस्टम से अवेयर तो ज़रूर होंगे। जी हाँ, अगर यहाँ पर एक बार आप Apple के इकोसिस्टम पे आ गए तो उसके बाद आप सिर्फ और सिर्फ Apple के प्रोडक्ट ही खरीदोगे। ऐसा इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि मैं यहाँ पर Apple का जो इकोसिस्टम है ये इतना पावरफुल है और इतना बढ़िया है कि यहाँ पर आपको जो सारी चीज़ें एक दूसरे से कनेक्टेड मिलेंगे और यहाँ पर आप एक जगह से एक डिवाइस से दूसरे डिवाइस पर जो भी फाइल ट्रांसफ़र है वो आप ईजिली कर सकते हो। तो यहाँ पर मान लीजिए एक बार अगर आपने Apple के किसी भी प्रोडक्ट को खरीद लिया, मान लीजिए आपने एक iphone खरीद लिया और यहाँ पर आपको iphone बहुत ज़्यादा पसंद आ गया, यहाँ पर आपको इसकी जो परफॉर्मेंस है वो बहुत ही बढ़िया लगी और आगे जाके आप सिर्फ और सिर्फ Apple के iphone को ही चलाना पसंद करोगे, तो उसके बाद यहाँ पर आप सोचोगे चलो यार वॉच लेते हो, तो यहाँ पर आप सोचोगे Apple का ही वॉच लेते हैं। इसके बाद नेक्स्ट टाइम अगर आप कभी ना कभी यहाँ पर आप Laptop खरीदने की सोचोगे तो यहाँ पर आपके दिमाग में आएगा चलो यार Apple के Laptop पर इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि यहाँ पर मैंने iphone इस्तेमाल किया है और मुझे पता है ये कितना फास्ट और स्मूथ है, तो डेफिनेटली यहाँ पर आप Apple के Macbook Pro को ही खरीदोगे। और यहाँ पर आप ये जो तीनों डिवाइस है, चाहे Macbook Pro ले लो या फिर iphone ले लो या फिर ले लो यहाँ पर I watch ले लो, ये जो तीनों डिवाइस है एक दूसरे से कनेक्टेड है और इस तरह से यहाँ पर आप जो फाइल है वो बहुत ही ईजिली ट्रांसफर कर सकते हो। तो यहाँ पर आपको जो ओवरऑल इकोसिस्टम मिलता है वो बहुत ही पावरफुल और बहुत ही बढ़िया देखने को मिलता है। Last but not the least जो कि है कॉस्ट। जी हाँ, इनिशियली जो Apple Macbook Pro की जो कॉस्ट है वो आपको बहुत ही महंगी लगती है, बहुत ही ज़्यादा लगती है, लगता है कि आपको जो Macbook Pro है वो बहुत ही महंगा है। बट अगर आप इसे लॉन्ग टर्म के हिसाब से देखोगे तो यहाँ पर आपको जो Macbook Pro है वो बहुत ही सस्ता पड़ जाता है as compare to Windows laptop. जी हाँ, विंडोज़ के Laptop को अगर आप खरीदते हो तो वो जो स्टार्टिंग में एक से डेढ़ साल ईजिली बहुत अच्छे से चल जाता है, बट अगर आप इसे लॉन्ग टर्म के लिए देखोगे तो एक डेढ़ साल के अंदर ये अपना रंग दिखाना शुरू कर देता है। यहाँ पर आपका जो Laptop है वो कई बार हैंग करने लग जाता है, जो बूट टाइम है वो बहुत ही स्लो होता है। इसके अलावा यहाँ पर आप किसी भी तरह के सॉफ्टवेयर को इस्तेमाल करते हो तो कई बार क्रैश हो जाता है, सॉफ्टवेयर बहुत ही स्लो ओपन होता है। तो यहाँ पर एक समय बाद आपका जो Laptop है विंडोज़ का वो पुराना लगने लगता है और यहाँ पर ओवरऑल आपको जो परफॉर्मेंस मिलता है, एक्सपीरियंस मिलता है लॉन्ग टर्म का, वो बहुत ही खराब मिलता है और एक समय बाद, एक डेढ़ साल बाद आपको एक नया विंडोज़ का Laptop खरीदना पड़ता है। बट यहाँ पर अगर मैं बात करूँ Macbook Pro की तो ये लॉन्ग टर्म के लिए काफ़ी बढ़िया माना जाता है और बहुत ही अच्छा है और ये बहुत ही लंबा भी चलता है। जी हाँ, इनिशियली जो कॉस्ट है डेफिनेटली वो ज़्यादा जाती है, बट ये लॉन्ग टर्म के लिए बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होता है। तो ये थे कुछ इंपॉर्टेंट रीजन, इंपॉर्टेंट कारण जिसके वजह से लोग यहाँ पर Macbook Pro खरीदते हैं। पर्सनली स्टार्टिंग में मैं कह रहा हूँ, ये मैं अपने एक्सपीरियंस के हिसाब से कह रहा हूँ कि ये जो सारी चीज़ें हैं मैंने खुद एक्सपीरियंस की है और मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया है। स्टार्टिंग में मुझे भी जो प्राइस है वो बहुत ज़्यादा लगी थी, बट जैसे जैसे यूज़ करता गया, इस्तेमाल करता गया, मुझे पता चला कि आखिर में इसकी प्राइस क्यों जाता है। I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और आपको इससे कुछ हेल्प मिली होगी। अगर हाँ तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना, कमेंट करके बताना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को शेयर कर देना ताकि और लोगों को भी जानकारी मिल सके। और मिलता हूँ मैं आपको एक और नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।